Hello everyone, welcome back to my channel. और ये शाम का टाइम है और यहाँ पर मैंने पॉपकॉर्न और ब्रेड सेकी है और बस उसके बाद मैं खाने की तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पर रिफाइंड तेल में मैंने राई और मेथी दाना डाला है, प्याज डाला है और हरी मिर्ची के दो तीन टुकड़े डाले हैं और कद्दू डाला है। ये कद्दू काट के जो विमला की मम्मी लेके आई थी वही कद्दू है ये। तो थोड़ा सा बना रही हूँ मेरे और स्वामी जी के लिए। और बस ये कद्दू को ढक ढक के पका रही हूँ मैं। और उसके बाद में जो बेसिक मसाले होते हैं वो डालूँगी, हल्दी, मिर्ची, नमक, धनिया पाउडर। तो मैं हींग डालना भूल गई थी तो हींग डाल रही हूँ क्योंकि मैं लहसुन से नहीं इसको बना रही हूँ सब्जी को इस वजह से। और मुझे कद्दू की सब्जी में लहसुन अच्छा नहीं लगता है। और बस ये देखिए, और कद्दू फली भी बहुत अच्छी बनती है गाइस, जो ग्वार की फली आती है मेरे पास नहीं थी, आप चाहो तो इसमें डाल सकते हो ग्वार की फली। और ये थोड़ा सा पानी डाला है मैंने और बस सब्जी अब हमारी बनने वाली है। ऊपर से बस हरा धनिया डाल सकते हैं, गरम मसाला भी डाल सकते हैं अगर आप चाहो तो। तो ये देखिए यम्मी यम्मी सब्जी भी हमारी बन गई। इसको इस तरीके से थोड़ा सा मैंने पलटे की सहायता से इस तरीके से तोड़ दिया है, मतलब इसको पेस्ट जैसा ये अच्छी लगती है, थोड़ा सा दबा दबा के फोड़ दिया है कद्दू को। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, यम्मी यम्मी सब्जी बन के हमारी तैयार हो गई है। और बस इधर मेरे दाल की सीटी भी आ गई है। और यहाँ पर उसी कढ़ाई में सब्जी मैंने निकाल ली, रिफाइंड तेल में राई ज़ीरा डाल, अभी अब डालूंगी राई ज़ीरा, मिर्ची और प्याज बना रही हूँ मैं। और इसमें राई ज़ीरा डाल गई, डाल दिया अब मैंने। और हरी मिर्ची और प्याज दाल के साथ बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए ढक ढक के इसको पका रही हूँ। और बस इसमें धनिया पाउडर, हल्दी और नमक डालूंगी, मिर्ची नहीं डालूंगी क्योंकि मिर्ची ऑलरेडी है इसमें, हरी मिर्ची। और बस ये देखिए इस तरीके से ढक ढक के फिर इसको मैं पका लूँगी। तो ये मसाला मेरा जो बेसिक है वो मैंने डाल दिया है। आप तीखा खाना पसंद करते हो तो इसमें लाल मिर्ची ऐड कर सकते हो और आप हरा धनिया ऊपर से डाल दीजिए। और बस इसको इस तरीके से ढक ढक के मैंने पका लिया। तो कद्दू की सब्जी हो गई और मिर्ची और प्याज की सब्जी हो गई, दाल हो गई और सैलड काट लूँगी, ककड़ी और चपाती बनाऊंगी। और आज मैं लेयर्ड वाला पराठा बनाऊंगी। गाइस मेरे इस चैनल पे कई तरह के मैंने पराठे बता रखे हैं, आप विजिट कीजिएगा। और ये सब्जी की जो कढ़ाई थी उससे मैं लोया पूछ रही हूँ ताकि जो है पराठा जो है बहुत ही अच्छा यम्मी टेस्टी पराठा बनके इस मसाले से तैयार हो जाएगा। और ये देखिए इस तरीके से मैं सारे लोए पोंछ लूँगी, तीन लोए कर लिए बड़े बड़े। और बच्चों की चपाती मैंने सेक दी, तो बस इन्हीं के घी लगा देती हूँ। और बस ये देखिए सारी चपाती मेरी सिक गई है।
तो बस घी चुपड़ देती हूँ तो बच्चे लेके खाना खा लेंगे। और बस एक, जैसा कि मैं बता रही हूँ, एक पराठा बताने वाली हूँ मैं आपको। आ, मेरे इसी चैनल पे कई तरह के पराठे मैंने अपलोड कर रखे तो आप प्लीज़ विज़िट कीजिएगा। मिठाइयाँ वगैरह और आप साफ़ सफाई घर में एक ही लिक्विड से कैसे कर सकते हो वो, रंगोली का और दीपक बनाना, ये सभी मैंने अपलोड कर रखे हैं, आप एक बार विज़िट ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पर ये देखिए मैं एक बड़ा सा लोया ले लिया, जो मैंने कढ़ाई पूछी थी सब्जी की, वही मोटा बनाया है इसको और बेल लिया और इसके ऊपर पूरे पे घी चुपड़ दिया। आप चाहो तो घी नहीं लगाओ तो आप रिफाइंड तेल भी लगा सकते हो और पूरे पे आटा भुरक दिया मैंने। और इस तरीके से गोल गोल एक आ, लंबा लंबा बना लिया मैंने पूरा रोल करके और फिर उसको फोल्ड करके एक लोया बना लिया जैसा कि आपने अभी देखा। और बस इसको बेल लेंगे और इसको तवे पे सेक लेंगे। तो नॉन स्टिक का तवा या सिंपल तवा भी आप लेके रिफाइंड तेल या घी से ग्रीस करके और इसको दोनों तरफ से पलट पलट के दबा दबा के सेक देंगे और इस तरीके से निशान कर देंगे। चाकू या किसी चम्मच की सहायता से निशान कर सकते हैं ताकि ये फूले नहीं और इस तरीके से दबा दबा के सेक देंगे। और ये पीला पीला पराठा इसलिए लग रहा है कि जो है कढ़ाई सब्जी की पूछी थी मैंने वही है, तो ये हमारा जो है मसाले वाला पराठा बनके तैयार हो गया। तो इस तरीके से दबा दबा के इसको अच्छे से सेक लेंगे। और गाइस मैं अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने एक व्लॉग डाला था अभी अभी, लेकिन मैं इसको भी डाल रही हूँ क्योंकि मेरे उस वाले व्लॉग के कई क्लिप ऑटोमेटिक ही जो है डिलीट हो गई थी क्योंकि फ़ोन मेरा हैंग हो गया था, तो मुझे एक दो डिलीट भी करनी पड़ी, इस वजह से मैं अभी ये डाल रही हूँ, तो डिस्टर्बेंस के लिए सॉरी। और ये हमारा आज का डिनर है, कद्दू की सब्जी और मिर्ची और प्याज और दाल और सैलेड और ये पराठा। तो बस आज का डिनर यही है, लास्ट में दूध दे दूंगी। तो गुड नाइट गाइज, और मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching. ये पराठा देखिए मैं तोड़ के बता रही हूँ आपको, देखिए कितनी अच्छी इसमें लेयर आई है और बहुत ही क्रिस्पी ये पराठा बन के तैयार हुआ है। आप भी एक बार ट्राई कीजिए, खाइए, खिलाइए, आपके बच्चों के टिफ़िन में रखिए और जो है पतिदेव को दीजिए, नाश्ते में टिफ़िन में रखिए। वैसे तो ये गरम गरम खाओगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो बस गरम गरम सर्व कीजिए, खाइए, खिलाइए और सबका मन जीतिए। तो चलिए गाइस मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय। तब तक के लिए लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा मेरे दूसरे वाले चैनल को, जो कि Social worker Madhubala swami स्वामी के नाम से है, हेल्प चैनल, उसको भी सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए अभी बहुत सारे काम करने बाकी हैं।